सपना बड़े से बड़ा देखो, सपना बड़े से बड़ा देखो। इससे फायदा यह होगा कि चांद नहीं मिला तो क्या हुआ, आसमान तक तो पहुंच जाओगे। हेलो साथियों, मैं rajkumar यादव आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार PVR study में। उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई लिखाई एकदम बढ़िया चल रही है। अगर आपको भी mathematics नहीं आती है, ganit में कुछ भी नहीं आता है, आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिए। PVR study के साथ अगर आप जुड़ गए हैं तो उम्मीद ये करिए कि अब आज से आपको math में सब कुछ आता है। और ये उम्मीद PVR study YouTube channel के सितंबर 2022 तक चार लाख सत्रह हजार बच्चे बिल्कुल सिद्ध करके दिखा रहे हैं कि हाँ ये सही बात है। क्योंकि बिना किसी एडवर्टाइजमेंट तक अभी तक कोई भी प्रचार प्रसार के अगर चार पांच लाख बच्चे जुड़ जाते हैं तो ये बहुत बड़ी बात है कि हाँ कुछ अलग है। क्योंकि बहुत से जो बड़े बड़े इंस्टीट्यूट संस्थान चल रहे हैं, सारे सब्जेक्ट पढ़ा रहे हैं, वो हैरान हैं, उनके स्टूडेंट नहीं बढ़ रहे हैं, काहे को मालूम नहीं। चलिए आज क्या पढ़ना है? आ, कल आपने घातांक और करणी का चैप्टर स्टार्ट किया था ना, याद है ना सबको? तो इसमें थोड़ा सा मैं आपसे कुछ क्वेश्चन करूंगा, उसके बाद मैं सभी कैंडिडेट का नाम बोलूंगा जो जुड़े हैं, नाम उन्हीं का बोलूंगा जो इस सेशन को लाइक किए हैं और अपना जो है हाय हेलो लिख के उपस्थिति दर्ज करा रहे हैं। आइए ये बताइए, जैसे मैंने लिखा कि पांच की घात एक और इसकी घात दो और इसकी घात तीन, तो इसका मान टोटल में क्या आएगा? क्या इसमें घातांक का कोई रूल लगेगा क्या? बताइए। फाइव की पावर वन है, इसके खोपड़ी पे दो है, इसके खोपड़ी पे तीन है, तो क्या इसमें घातांक का कोई रूल लगेगा? एनीवन कोई भी कमेंट करे। अंकित यादव, नेहा क्वीन, चंदन, प्रतिमा यादव, प्रिया सिंह, मोहित, मोनिका मिश्रा, रेनू, भाग्या शुक्ला, रवि मोहन, पूजा यादव, राकेश पांडे। राकेश जी बिल्कुल आपकी भावनाओं को हम समझते हैं, आप स्क्रीन देखिए फटाफट और जवाब दीजिए। बिल्कुल आपकी उम्मीदें मेरे भाई यहाँ पर हंड्रेड परसेंट सही जाएंगी, आप बिल्कुल टेंशन ना लें, ठीक है। घातांक का रूल मैंने जब पढ़ाया था कल तो उसमें यह था था ना, आपको पता है कि नहीं? हम्म, आइए ठीक है, हम इस पे बात करते हैं विस्तार से, टेंशन मत लीजिए आप लोग बिल्कुल भी। मैंने ये बताया था कि अगर घात के ऊपर घात लगी हो, जैसे आ, नियम में ये बताया था, यही तो याद करना था। अगर ए का पावर यम है, इसके ऊपर यन है और इसके ऊपर भी अगर भैया पी हो तो फाइनल में इनका गुणा हो जाता है। कहो चाचा, यही तो बताया था ना? हम्म, ठीक है, वेरी गुड। तो ये हो जाएगा फाइव का power one into two into three, यानी पांच की घाते छः। पांच की घाते छः का मतलब क्या आएगा भाई? पांच का घात छः का मतलब यही है कि पांच को आप छह बार गुणा करोगे ऐसे, पचम पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस पंचे छह सौ पच्चीस पंचे फिर पंचे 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 कर लो, कितना आएगा? कर लोगे ना? हाँ, पचम पच्चीस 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 हम में छह सौ पच्चीस, छह सौ पच्चीस का पच्चीस में गुणा कर लो। फिलहाल के लिए मैं आंसर यही लिख देता हूं, बस जाने दो। चलो आ, रोहित, ठीक है, वेरी गुड। पंद्रह छह सौ पच्चीस शायद आएगा, ठीक है। तो ये तो मैं कल पढ़ा चुका हूं, आज आपको करड़ी पढ़ाऊंगा, करड़ी एकदम शुरू से। और एक चीज और ध्यान देना कि आ, जो ये घातांक का रूल कल बताया था उस पर क्वेश्चन बहुत कम हुए, अभी अभ्यास प्रश्न बहुत कम हुआ है, तो मैं अभ्यास प्रश्न करवाऊंगा एक दो दिन में, आप हमारे साथ बने रहिएगा, ठीक है। अभ्यास प्रश्न अभी बहुत सारे होंगे। जिनको कोई भी इंक्वायरी करना है नीचे स्क्रीन पे जो नंबर चल रहे हैं उन पे संपर्क करें। कमेंट पढ़ूंगा बीच बीच में, पांच पांच दस दस मिनट में, धैर्य बना के रखना। चलो अब हेडिंग डालिए करड़ी। करड़ी को इंग्लिश में सर्ड्स बोलते हैं, S U R D S. जो अब तक आप वर्गमूल के चिन्ह के रूप में देखते आए हो वही सब है। देखिएगा मगर प्यार से, और वो प्यार बोर्ड पे, हमारी तरफ नहीं, क्योंकि इधर वैसे भी ज्यादा हो गया पहले से। आइए लिखिए करड़ी। करड़ी इंग्लिश में इसको S U R D S बोलते हैं। स्पेलिंग सही है ना? डन, ओके। अब मेरे भाई ये बताओ आप लोग जो भी समझदार हैं कि इसमें मैंने लिखा A number under root twenty five, B number under root twenty, C number thirty six. इसमें से कौन करड़ी है तीनों में से? अगर तीनों है तो आल लिख दीजिए।
फाउंडेशन बैच चाहिए बाबू, देखो नंबर दिया गया स्क्रीन पे ना, नीचे स्क्रीन पे नंबर दिया है, उस पे संपर्क करो, आप ही के लिए दिया है वो। चलिए फटाफट आंसर दीजिए। ठीक है, सबसे पहला जवाब भाई आ, इनामुल जी ने दिया है, अंकित जी वेरी गुड। इसमें कौन करड़ी है मैं ये पूछा हूं, सब करड़ी नहीं है, ये जान लो, अपने दिमाग खोपड़ी में बैठा लो कि इसमें जितने दिए वो सारे करड़ी नहीं है। आपको सोचना है और बताना है कि कौन सा करड़ी है कौन नहीं है। आ, मेरा इसका छेद करने वाला गायब हो गया, इसमें इंक डालना है और इंक निकल नहीं रही ज़्यादा, जाने दो, थोड़ा बहुत तो निकलेगी, छोड़ो हटाओ। इसका करेक्ट आंसर है ट्वेंटी। जो बीस है वो करड़ी है, बाकी सभी करड़ी नहीं है, बाकी सभी करड़ी नहीं है, केवल ट्वेंटी वो सॉरी हाँ ट्वेंटी जो है ये करड़ी है। राहुल कुमार, आ, मानस मिश्रा, संध्या भारती, बहुत अच्छे, वेरी गुड। आइए आइए बात करते हैं इंपॉर्टेंट, सुनिए। आपने देखा होगा अक्सर अगल बगल अड़ोस पड़ोस में टीवी में न्यूज में बहुत से लोगों के ऊपर बहुत सारे आरोप लगते रहते हैं, सुना है ना। स्पेशल कुछ बिगड़ी हुई लव स्टोरियों में होता है, पहले सब कुछ अच्छा चलता रहता तो ठीक ठाक है, कहीं इधर से उधर गड़बड़ हो गया तो उधर आरोप लगा दिया कि मेरे साथ तो ये जबरदस्ती कर दिया, ऐसा कुछ आपने लगभग सुना होगा। इसमें कुछ कहानियां मुझे वास्तविक रूप से अच्छे से पता है, इसलिए मैं ऐसा बोल रहा हूं। उसमें क्या होता है, जैसे अगर किसी के ऊपर कोई आरोप लगा रहा है तो उसको आरोपी बोला जाता है। आरोपी और दोषी में अंतर होता है, आप जानते हो कि नहीं? ये मैं क्यों बता रहा हूं, इससे जुड़ा हुआ बात है इसलिए बता रहा हूं। सुनिए, आरोपी और दोषी में अंतर होता है। आरोपी का मतलब यह है कि जैसे आप हमारे साथ आए हैं, बैठे हैं, हमने आपके ऊपर आरोप लगा दिया, इन्होंने मेरे चार लाख रुपए उठा के चुरा ले गए, भाग गए, मतलब आए थे लेके चले गए, ये क्या हो गया, आरोप हो गया। लेकिन आप दोषी नहीं अभी। अगर इसकी जांच पड़ताल होती है, देखा जाता है कहीं सीसीटीवी लगा है या कहीं भी आपका जेब वो या कहीं आपके घर में वो उतना रुपया मिलता है, उसमें कुछ पहचान है, तो आप दोषी हुए। समझ में आया ना? लेकिन अगर झूठी मैंने बता दिया तो क्या हो गया, वो आरोपी, मतलब दोषी नहीं। तो ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूं, ऐसा इसलिए कि इसमें आरोपी आपको सब दिख रहे हैं। आरोपी का मतलब ये कि करड़ी बताना है तो करड़ी का चिन्ह तो सब पे लगा है, करड़ी का चिन्ह सब पे लगा है, लेकिन ये सभी करड़ी नहीं है। क्यों? क्योंकि सिर्फ चिन्ह लगा देने से करड़ी नहीं हो जाती। जैसे मैंने बताया ना अभी, किसी के ऊपर आरोप लगा देने से कोई दोषी नहीं हो जाता है। अब सुनिए कैसे इनकी जांच पड़ताल करने का यहां पर यह तात्पर्य है कि इनका हम वर्गमूल निकालेंगे।
इनका वर्गमूल अगर निकल जाता है एक पूर्ण संख्या के रूप में तो वो करड़ी नहीं होगा। जैसे 25 का वर्गमूल आप करोगे तो प्लस माइनस पांच आ जाएगा, ये करड़ी नहीं है। 36 का प्लस माइनस छह आ जाएगा, इसलिए ये करड़ी नहीं है। बट ये फंस गया मामला इसका। इसका निकलेगा क्या ऐसे कोई संख्या कि पांच आ जाए, छह आ जाए, चार आ जाए? नहीं आएगा ना। हाँ, जो भी आएगा एक दशमलव में आएगा। सभी बात समझ गए ना? बोलो यस, समझ गए ना? यार मैं क्या बताऊं, ये ईयरफोन में एक कान में आवाज आने वाली प्रॉब्लम, जब से क्लास एप्पल मैकबुक से चल रहा तभी से ऐसा हो रहा है। अब मुझे इसका जो है जुगाड़ समझ में नहीं आया। अच्छा, कितने लोगों ने ईयरफोन लगा रखा है? इसको समझ गए लिख लीजिए, फिर आगे बात करते हैं। टॉपिक पे चर्चा करेंगे तो क्लास डिस्टर्ब हो जाएगी, बाद में चर्चा करेंगे। अभी जब क्लास बंद होने लगेगी तो मुझे याद दिलाना, ये एक कान में सुनाई पड़ता दूसरे में नहीं, इसको बताना बाद में। हाँ, अंकित, राजन, अंकिता, प्रतिमा, राहुल, एस के कश्यप, अगस्त, प्रिया सिंह, बाबू, अशोक मौर्य, पिंटू कुमार, बहुत अच्छे। चलो बात समझ में आई। ऐसी संख्या जिसका आप कंप्लीटली वर्गमूल या घनमूल ना निकाल सकें पूर्ण संख्या के रूप में, मोटा मोटा कहें एक शब्द में, मतलब एक लाइन में, तो वह सभी संख्याएं जो परफेक्ट स्क्वायर या परफेक्ट क्यूब यानी पूर्ण वर्ग या पूर्ण घन नहीं होती हैं, जिन्हें एक प्रकार से अपरिमेय संख्या कहा जाता था, आपने पढ़ा होगा इरेशनल नंबर वाले में, उसमें से कुछ क्या अधिकांश सभी क्या होती, करड़ी होती हैं। अभी और कुछ समझिए तब सुनाई पड़ेगा। चलिए इनको हटाइए, बहुत हो गया, अब ज्यादा हो रहा है, हद से ज्यादा हो रहा है। अब देखना सुनना, यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट बात यह है, आ, ये बताओ भैया लोग कि 324, लेकिन ये है कि तुम्हें वर्ग और घन आना चाहिए, नहीं तो जिनका होता है तुम कह दो उनका भी नहीं है, तब तो सब चौपट हो जाएगा। सुनिए, 112, ए रुक जा यार, काहे को हरदम हरदम वही कर रहा है। 625, 600, इनमें से कौन करड़ी नहीं है, वो सॉरी कौन करड़ी है? ए बी सी बताइए, जवाब दीजिए फटाफट। ए बी सी इनमें से कौन सही है? हाँ चलिए, देख रहा हूं मैं, सबको देख रहा हूं। एनीवन? ये अशोक, ये मौर्य कौन है, इसको ब्लॉक करिए परमानेंट, मैं इसको देख रहा हूं, ये कभी भी पढ़ता नहीं है। नहीं हटाइए इनको, भगाइए।
ए बी सी, देखो भैया सिंपल है, यहाँ पर सी वाला सही है, सी वाला करड़ी है, बाकी कोई करड़ी नहीं है। देखो करड़ियों में भी कई प्रजातियां होती हैं, समझ रहे हो ना। एक प्रकार से मोटा मोटा बात करें तो इनके कई प्रकार होते हैं। अ, जैसे अभी ये हो गया, आप देखोगे एक ठू ये होता है, जैसे मैंने यहाँ तीन लिखा, यहाँ पर अगर पांच है, हाँ ये एक अलग चीज हो गया, अभी समझाऊंगा मैं। अगर ये ऐसा है, इसके खोपड़ी पे ई लिखा है, इसके आगे मान लो ए लिखा है ऐसे, तो ये अलग हो गया। करड़ियां कई प्रकार की होती हैं, लिख लीजिए। सभी साथी सेशन को लाइक जरूर करिए, ये आपकी जिम्मेदारी है, हम बीच बीच में नहीं बोलेंगे, डिस्टर्ब होता है। अब लिखिए, आप ये समझ गए कि करड़ी कौन है या कौन नहीं है, तो फिर आगे बढ़े, लेकिन अभी थोड़ा और समझ लीजिए। अ, सिंपल सी बात यह है मेरे यार कि जो संख्या का वर्गमूल या घनमूल पूरी तरह से ना निकले, यानी एक पूर्ण संख्या के रूप में ना प्राप्त हो, वही करड़ी कहलाती है। उदाहरण के लिए तो बहुत कुछ देख लिया, परिभाषा सुन लो किताबी वाली। अ, यदि किसी संख्या का मूल यानी रूट, रूट मतलब जड़, जानते हो ना, पूर्ण रूप से ना ज्ञात किया जा सके, अ, तो उस मूल को करड़ी कहते हैं। और इस करड़ी को एक दूसरा नाम भी देते हैं जिसे अमूलक कहा जाता है, अ, अमूलक, ठीक है, समझ गए ना सभी? हम्म, चलिए ठीक है। तो अच्छा एक बात और बताओ, ये अंडर रूट तीन सौ ये करड़ी है या नहीं? यस या नो? अगर है तो वाई, नहीं है तो यन लिख के कमेंट करिए। अंडर रूट तीन सौ करड़ी है या नहीं? जवाब दीजिए फटाफट। देखिए कोई पूछ रहा है आप इतना बड़ा मल्टीपल कैसे कर लेते हैं? भैया जिंदगी में जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ती जाती है वैसे वैसे बहुत बड़ा बड़ा अनुभव होता जाता है, समझ रहे हैं ना। जब इंसान छोटा होता है पढ़ाई लिखाई करता रहता है, मम्मी पापा थोड़ा सा बोल देते हैं, थोड़ा सा भाई बहन बोल देते हैं, बहुत बात लग जाती है, काफ़ी तकलीफ दर्द होता है। वहीं जब बड़े हो जाते हैं, लड़के बच्चे हो जाते हैं, आप उनको आठ बात बोलेंगे वो एक को नहीं सुनेगा, तब वो आपको उतना तकलीफ नहीं होगी। आपकी वाइफ आपको दिन भर गरियाती रहेगी, तब भी आप जैसे बहरे हो जाएंगे, सब सुनते जाएंगे, समझ रहे हैं ना। तो इसे अनुभव बोलते हैं। वैसे इसमें क्या math में, इसमें यह है कि आप जितना ज़्यादा हल करोगे, मैं आठ क्लास में अगर वही चीज़ आठ जगह यूज कर रहा हूँ तो याद हो जाता है, समझ रहे हैं ना? तो धीरे धीरे ये चीजें विकसित होती हैं। ये करड़ी नहीं है, ये करड़ी नहीं है। राकेश जी बहुत अच्छे, वेरी गुड। 300 का वर्गमूल एक पूर्ण संख्या नहीं आएगा ना, निकाल के देख लो, नहीं आएगा। आ, अब लिखिए, पहले इनके प्रकार लिख लीजिए, फिर आगे बात करते हैं। लिखिए करड़ी के प्रकार। 300 का वर्गमूल होगा क्या? अगर होगा तो बताओ क्या आएगा। आ, कमेंट बंद करो भाई, कमेंट के चक्कर में डिस्टर्ब होता है। चलो लिखो करड़ी के प्रकार। करड़ियाँ कई प्रकार की होती हैं, जैसे इंसान कई प्रकार के होते हैं। थोड़ा गंदा लिखा है लेकिन फिर भी ठीक है। लिखिए नंबर एक, शुद्ध करणी या पेवर फर्ट्स। मैं थोड़ा अजीब टाइप का बोलता हूँ, दोबारा नहीं बोलूँगा इंग्लिश। कभी कभी लोग मुझसे बोलवाते हैं, कहते हैं आप बोलिए, क्या बोला आपने, मजा आ रही। शुद्ध करणी, प्योर सर्ट्स, इंग्लिश में ऐसे पढ़ते हैं ना हो। ये क्या होता है शुद्ध करड़ी? देखिए जैसा कि इसके नाम से स्पष्ट है, शुद्ध करड़ी मतलब इसमें शुद्धता भरी है कूट कूट के। जैसे ऐसे समझ लीजिए, आपने देखा होगा अक्सर मिठाइयों की दुकान पे बाहर आजकल लिखना पड़ता है, क्या लिखना पड़ता है कि हमारे यहाँ शुद्ध वाले देसी घी की मिठाइयाँ मिलती हैं, और जबकि हकीकत कुछ और होती होगी, वो अलग बात है। तो इसको लिख लिया, उदाहरण लिखिए पहले, फिर आपको समझ में आएगा। देखो भाई, शुद्ध का मतलब करड़ी का ये है कि जिनके आगे पीछे कोई ना हो, सिंगल हो, वही शुद्ध करड़ी होते हैं। जैसे हम लोग हैं, इसमें भी कुछ लोग हैं शुद्ध, मतलब समझ रहे हो। देखो कैसे, जैसे अगर मैंने लिखा ये अंडर रूट तीन, ये शुद्ध करणी है, मतलब समझ रहे हो, ये वर्गमूल है क्योंकि इस पे कुछ नहीं लगा, इस पे दो लगा दें तब भी वही मतलब रहेगा। अंडर रूट अगर वन लिख दिया, इस पर अगर तीन है फिर भी ये शुद्ध करणी है। ये क्या है? शुद्ध करणी। शुद्ध करणी का मतलब वही कि जिनमें कोई प्रकार का गुणांक ना हो, इनके आगे पीछे कुछ और ना हो। अभी कंपेयर करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। जैसे इसमें जितने सिंगल लोग हैं, डबल नहीं हुए अभी, वो सभी शुद्ध करणी हैं। इसमें कौन कौन है भाई शुद्ध में?
अब कुछ लोग, दोनों लोग देख रहे हैं, कैसे बोल रहे हैं कि हम शुद्ध करणी हैं। देखो सुनो पहले, वो सब बात छोड़ो। शुद्ध कौन नहीं है, जो मिश्रित है उनको देखिए। मिश्रित करणी का मतलब ये, जैसे अगर यहाँ पर कोई नंबर लिखा होता पंद्रह और ये ऐसे होता, एक मिनट पहले लिखने दो तब, जैसे मान लो यहाँ पंद्रह होता है यहाँ ऐसे, और यहाँ पर दो, और यहाँ पर अट्ठाईस कुछ, ये शुद्ध करणी नहीं है। समझ में आया? ये मिश्रित करणी है। ये हम लोग के यूपी में हक भक्क वाली एक बात चलती है, कुछ भी बोला जाए अगर ऐसा होता है नहीं है, बक किसके किसके यहाँ होता है ये, समझ गए ना? तो ये क्या है, शुद्ध करणी नहीं है, यानी जिसमें एक करणी है एक पूर्ण संख्या है, दोनों का मल्टीपल है। इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, ये इसका गुणांक है, आ, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, जैसे पहले तो चिन्ह लगाने तो बाद में इसे सेट करेंगे। ये कुछ भी यहाँ पे लिख लीजिए, मान लीजिए उन्नीस लिख लिया, यहाँ पर सत्रह इंटू यहाँ पर दो या तीन कुछ भी, तो ये क्या है, इसका गुणांक है। समझ में आया ना? अच्छा ये शुद्ध वाले पे कोई बात नहीं बोला काहे को, कौनो नहीं है का भाई, आया समझ में ना? चलिए तो इसको लिखिए आप लोग, शुद्ध करणी समझ गए ना? हम्म आ, हमें लगता है कि इसमें और ज़्यादा बताने की जरूरत नहीं है। हाँ एक चीज़ और समझिए, इसके ऊपर इसके नाक पे कोई भी नंबर लिखा जा सकता है। जैसे मेरी नाक देखो इतनी बड़ी है, अब ज़्यादा देर थोड़ी दिखाएंगे। जैसे देखो यहाँ पर 612 लिखा 15, यहाँ पर 5 या 8 या कुछ भी लिखा जा सकता है, फिर भी ये शुद्ध करणी है। समझ रहे हो ना? यानी नंबर यहां पर नहीं होना चाहिए, इसके सामने जो है ये गुणांक में है, गुणा में, ये ये घात है एक प्रकार से अगर बात करें तो। क्या है ये? ये करणी घात है, ये गुणांक है, ये करणी का मेन मेंबर है, समझ रहे हो? इसके बारे में अभी विस्तार से बताएंगे। अब अगला लिखिए मिश्र करणी, उदाहरण हो गया इनका।
जो लिख रहे हैं वो एक बार सभी हाँ बोलें, यस। आप लिख रहे हो कि हम झूठे बक के जा रहे हैं? हम्म, लिख रहे हो कि नहीं? ये कोनो कह रहा है एक किलोमीटर, भाई ऐसा नहीं है, इतना बेइज्जती ना करो। चलो आ, लिखो मिश्र करणी, जिसे मिक्स्ड सर्ड्स बोलते हैं। हाँ एक चीज और, आ, इसे पूर्ण करणी या कंप्लीट सर्ड्स भी बोलते हैं। आ, पूर्ण करणी, कंप्लीट सर्ड्स, ये एक ही नाम है, ठीक है, आ, ये एक ही नाम है। दूसरा नंबर मिश्र करणी, जिसे इंग्लिश में मिक्स्ड, लिखो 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 भैया, लिखो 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 लिखो। मिश्र करणी को क्या बोलते हैं? मिक्स्ड सर्ड्स। ये क्या होता है? मिक्स्ड सर्ड्स अभी जो मैं बताया था वही एग्जाम्पल है, अभी अभी बताया था ना, कोई बताएगा एनीवन? देखो मैं बताता हूँ, कमेंट के चक्कर में ना बहुत डिस्टर्ब होता है, कमेंट नहीं देखूंगा किसी का, अब हटाओ इनको, भगाओ सबको, भगाओ। चलो कमेंट के चक्कर में सब दिमाग का दही बना देते हैं सब। मिश्र करणी वही जिसमें एक पूर्ण संख्या का गुणा हुआ होता है करणी में, जैसे देसी घी में आलू मिला के बना देते हैं, देखे हो कि नहीं? जैसे मान लीजिए एग्जाम्पल इसमें लिखो, उदाहरण आठ, यहाँ पर मान लो सत्ताईस लिख लिया। चलो ये गुणा में है, याद रहे, इसको थोड़ा सा ढंग से लिखो। यहाँ पर दो है, यहाँ पर मान लो उन्नीस है, ये मिश्र करणी है। यहाँ पर तीन नहीं लिखना, नहीं तो ये करणी नहीं रह जाएगी। अगर तीन लिख दोगे तो इसका क्या हो जाएगा, घनमूल निकल जाएगा, फिर ये बर्बाद हो जाएगा, तो वहां पे तीन नहीं लिखना। जैसे ये पैंतीस, यहाँ पर अगर मान लीजिए मैंने पांच लिखा और यहाँ पर बारह लिख दिया, ये भी क्या मिश्र करणी है, क्योंकि इसमें एक पूर्ण संख्या का गुणा हुआ है करणी में। अगला लिखिए सजातीय करणी, सजातीय करणी।
आ, दिख रहा है? ऊपर से मिटाऊंगा मैं। सजातीय करड़ी, सजातीय मतलब एक समान, एक कैटेगरी के। अच्छा कितने लोग लिख रहे हैं, एक बार कुछ तो बोलो यार, लिख उख रहे हो कि बस हम ऐसे फालतू में बक के जा रहे हैं? लिखो सजातीय करड़ी, ये सभी बहुत इंपॉर्टेंट है। सजातीय करड़ी जिसे लाइक सर्ड्स बोलते हैं इंग्लिश में, दो या दो से अधिक करणियां जिनकी करड़ी वाला गुणनखंड एक समान हो वह सभी करड़ी वाली संख्याएं सजातीय करड़ी कहलाती हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए सजातीय में कुछ उदाहरण है बहुत सारे, लिखो। जैसे अंडर रूट उन्नीस हो गया और तीन, मैं पहले ना लिखा करो भाई, ये उन्नीस, यहाँ पर तीन, ये अंडर रूट उन्नीस, यहाँ पर पच्चीस। कुछ समझ में आया आपको कि नहीं? यानी जो इस चिन्ह के अंदर संख्या है वो बराबर होनी चाहिए, वो अलग नहीं होनी चाहिए। बाकी इनके खोपड़ी के आगे जो लिखे हैं ना, ये कुछ भी हो सकते हैं, चेंज हो सकते हैं। समझ में आया ना? हम्म अंकिता जी, इंग्लिश साफ साफ नहीं लिखी जाती है। आपने देखा मेडिकल स्टोर पे कभी कोई दवाई लेने गए हो, कुछ पढ़ पाते हो उसमें? उसमें बहुत सारी चीजें होती हैं, इसीलिए वैसे भी मुझे इंग्लिश नहीं आती है, देसी भाषा में वैसे भी हम बोलते हैं। अब तो लोग का नहीं समझ में आओ तो क्या करी। आ, हो गया। आगे नेक्स्ट लिखिए विजातीय करणिया, विजातीय करणिया या फिर विजातीय करणी लिखो बस। विजातीय करणी जिन्हें अनलाइक सर्ड्स बोलते हैं। मार्कर में थोड़ा सा इंक भर लेता हूं।
मालूम नहीं मेरे को। तुम लड़की हो चाहे लड़का हो, चुपचाप पढ़ाई कर लो बस, यहाँ पे चेक नहीं हो रहा है क्या हो। हाँ पता नहीं कहाँ से आ जाते हैं इसे पगले टाइप के, बार बार कमेंट कर रहा है मैं लड़की हूँ, बोला ना एक बार, तो कौन तुमसे पूछ रहा है। इलाहाबादी लोग को समझ में आ रहा है, बारिश हो रही है यहाँ पे बड़ी घमासान। बुलाती है मगर जाने का नहीं। आशुतोष जी जाने का अगर तो दोबारा आने का नहीं यहाँ पे, समझ रहे हो ना, ये बात ही ऐसे है। चलो यहाँ पे आइए विजातीय करणीय में लिखिए। देखिए इसमें जो गुणनखंड है और जो करड़ी वाला मुख्य नंबर है वो सब अलग अलग होता है। जैसे यहाँ पर बारह और यहाँ पर अगर कुछ भी लिख लो सात है मान लो, ये अलग है ना, इसमें ये भी कुछ अलग ही होगा, मान लो एक सौ पचास ही लिख दिया। ये सभी भी जातीय करणियां हैं। हो गया, जल्दी लिखिए। अगला डालिए भैया, हेडिंग डालिए, हेडिंग डालिए, संयुक्त करणी, संयुक्त करणी, कंपाउंड सर्ड्स। इंग्लिश भी पढ़ाना है जीरो लेवल से, मैथ भी पढ़ाना है, साइंस भी पढ़ाना है। जीरो लेवल से जोड़ घटाना पढ़ाते पढ़ाते देख देख के हमारे घर वाले रिश्तेदार लोग परेशान हो गए। कह रहे हैं कोनो सदियों ब्याह नहीं करेगा, कहेगा ये जोड़े घटाओ पढ़ाता है लड़कवा का आपका हरदम में, कुछ आता वाता है इसको कि नहीं, समझ रहे हैं ना। आजकल बड़ी विडम्बना है इस देश समाज में, आप कुछ भी कर रहे हैं लेकिन लोग समझते ही नहीं हैं। अभी कहीं अगर आप चले जाइए, भले हमसे लाखों लोग जुड़े हैं, जितना वो नौकरी में पाते होंगे महीना भर में उतना हम पाँच दिन में कर सकते हैं। लेकिन मुसीबत क्या है, अगर बोलते हैं हाँ पढ़ाते हैं, यूट्यूब पे चैनल है और बहुत सारे बच्चे पढ़ते हैं वगैरह वगैरह जो भी, अच्छा वो तो ठीक है, लेकिन वैसे क्या करते हैं, समझ रहे हो ना, वैसे क्या करते हैं।
चलिए हो गया, अगला लिखिए। कीर्ति जी आपसे एक निवेदन है, आपके व्हाट्सएप का रिप्लाई मैं खुद किया था। कीर्ति चौधरी जो बोल रही कि मैं कोर्स ली थी और रिस्पांस नहीं मिल रहा है, मुझे सब याद है, ठीक है। आपने चौदह जून को कोर्स लिया था नब्बे दिन के लिए, तो चौदह जून से आप जोड़ लो नब्बे दिन तो हो गया डन। हाँ, जुलाई अगस्त सितंबर, अब चौदह सितंबर तक नहीं चलता वो, क्यों? क्योंकि नब्बे दिन होता है। नब्बे दिन का मतलब जानते हो भाई, सब एप्लीकेशन में ऑटोमेटिक होता है। एक्चुअली क्या है कि जो जुलाई महीना था वो इकतीस का था, अगस्त भी इकतीस का था, तो दो दिन उधर कम हो गया, तो आपका चौदह की बजाय वो बारह को ही खत्म हो गया होगा, ये बात है। आया समझ में ना? नहीं नहीं, बात शादी की प्रॉब्लम की नहीं है, शादी वाले तो सब बहुत लाइन लगाए हैं, बस घर वालों की अंडरस्टैंडिंग नहीं है और उन लोगों से भी नहीं है, मतलब जो गांव देहात वाले लोग हैं, मतलब उस तरह के, बाकी तो लोग जानते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, फिलहाल वो सब बात साइड में रखिए, बाद में करते रहेंगे थोड़ा थोड़ा। संयुक्त करड़ी, कंपाउंड शर्ट्स, ये क्या होता है? कंपाउंड शर्ट्स मतलब अभी मैंने आपको एक सिंगल करड़ी वाला बताया था, वो क्या था? आ, आपको कुछ याद है कि नहीं? मैंने कहा था कि जो सिंगल बॉय हैं या सिंगल गर्ल्स हैं, जो डबल नहीं हुए अभी, मतलब रियल में सिंगल हैं, उन लोग को शुद्ध करड़ी कहा जाता है। ऐसा कुछ एग्जाम्पल से बताया था। तो वैसे ये उनके जस्ट अपोजिट हैं, जो सिंगल नहीं है मतलब डबल है, वही संयुक्त करड़ी है। जैसे एग्जाम्पल के लिए देखिए, दो या दो से अधिक शुद्ध या मिश्रित करणियाँ, दो या दो से अधिक शुद्ध या मिश्रित करणियाँ जो हैं, जो प्लस या माइनस के साथ एक दूसरे के साथ जुड़ी होती हैं, वही होता है आपका संयुक्त करड़ी। यहाँ पर कहीं था, मैंने एग्जाम्पल लिखा था बहुत सारा, सुनिए। जैसे कुछ भी है, शुद्ध या मिश्रित कुछ भी है, जैसे अंडर रूट सत्रह प्लस अंडर रूट तीन, ये क्या है? ये आपका कंपाउंड करड़ी है, ये आपस में जुड़ के कुछ नया नहीं बनाएगा, ऐसे ही रहेगा। समझ में आया ना? दूसरा, जैसे मान लीजिए मैंने लिख दिया यहाँ पर इकसठ अंडर रूट में यहाँ पर लिख दिया छब्बीस माइनस अंडर रूट दो। ये इसमें से घट सकता है क्या? इसका एक अलग कहानी है जोड़ने घटाने वाली, वो मैं बाद में बताऊंगा, आज मैं सिर्फ टाइप बता रहा हूं। पढ़ लो पढ़ लो, काहे को डंडा करो? हाँ, तुमको काहे को तकलीफ हो रही है? हमारी शादी हुई हो या हम सिंगल हैं या हमारी गर्लफ्रेंड है, एक टू है चाहे पांच टू है, तुमसे क्या मतलब है, काहे परेशान हो? आजकल ना लोग दूसरे की लाइफ में झांकने के चक्कर में अपनी लाइफ कहाँ खाई में गिर रही है नहीं देखते हैं। हाँ, पड़ोसी के यहाँ सब कुछ अच्छा चल रहा है तो उनको तकलीफ काफ़ी है। ऐसे भी कुछ लोग होते हैं, मैंने देखा है, हमारे भी अगल बगल दोस्तों में भी कुछ है, मैं तो बहुत खुश होता हूँ उनको देख के। अपनी लाइफ बर्बाद कर लेते हैं दूसरे के चक्कर में, बस दूसरे को देखने में वो क्या कर रहा है, वो कहाँ गया है। अभी आपने सुना होगा, मैं पिछली बार बताया था, आचार्य प्रशांत जी का एक वीडियो देखा था, आप लोग भी देखा करिए जो लोग जिंदगी को वास्तव में समझना चाहते हैं, कि अगर लोग, कहना नहीं चाहिए, अगर फ्लाइट में आपके साथ वो एक घंटा बैठ गए ना, तो जैसे लगता है उनको अधिकार मिल गया है आपके बारे में सब कुछ जानने का, आप कहाँ से हैं, क्या करते हैं और कैसे हालचाल है आपकी, लड़के बच्चे, शादी हो गया वगैरह वगैरह सब चीज़ें। और अगर कहीं ट्रेन यात्रा में चार पाँच घंटे मिल गए तो मान लो फिर एग्रीमेंट करवा लिया तुम्हारे तीन पुस्तक का जानकारी लेने का, यहाँ तक कि लास्ट में ये भी जानना चाहेंगे कि आपने कक्षा कौन से ब्रांड का पहन रखा है। <laughs> ये बात मैंने उस वीडियो से देखा था, सोचा आपको बता दें, है ना, सही बात है ना ये। तो अपने काम से काम रखें। अधिकतर आपने देखा होगा जो जनरल कोच वाले हैं उनमें ज़्यादा होता है। अगर आप किसी स्लीपर में जाएंगे उनमें कम बातचीत होती है आपस में, एसी वाले में जाएंगे उसमें लोग अपने अपने काम में लगे होते हैं। अगर आप बिजनेस कोच में किसी ट्रेन में यात्रा कर रहे हैं या किसी प्लेन में, देखिए वहां कोई किसी से जल्दी नहीं बोलेगा। क्यों? क्योंकि वहां लोग अपने अपने काम में बिजी रहते हैं, ट्रेन में भी चार पांच घंटे की यात्रा रहती है। लेकिन अगर आप जनरल वाले में चले जाओ, तुम्हारी मम्मी की, मौसी की, नानी की, चाची के, चाचा के घर क्या हालचाल है सब बताओ, क्योंकि उनको कोई काम नहीं है और इसीलिए वो उसमें बैठे भी हैं, समझ रहे हो? क्योंकि उसमें दो सौ रुपये का किराया दे करके उसमें बैठे हैं, और जो दो हज़ार या तीन हज़ार रुपये किराया दे करके बैठा है वो काहे को बैठा है? क्योंकि वो कुछ काम करना चाहता है वहां पर। ऐसे लोग वहां नहीं रहेंगे। तो ये होता है ना। चलिए हो गया ये संयुक्त करड़ी समझ लिया आपने। अगला लिखिए, करड़ी का परिमेयीकरण। आ, ये सब तो फिलहाल इसका एक अलग हिस्सा है। तो करड़ी आप लोग समझ गए, थोड़ा सा इसके बारे में और भी डिस्कस कर लेते हैं। इतना ही है मुख्य रूप से, बाकी जो है वो काम का नहीं है, समझ में नहीं आएगा वो सब।
आइए अब कुछ और भी एग्जाम्पल कर लेते हैं इसमें। एक मिनट, आ, ये बताओ यक्स का पावर जीरो है, इसका मान क्या होगा? जीरो होगा, वन होगा या यक्स होगा? बोलिए। आ, जल्दी करें, टाइम बहुत कम है, अब अगली क्लास का समय हो गया। जिनको कोई भी समस्या है मेरे भैया, मुझे यहीं गाली ना दे लो सारी, जितनी भी जानते हो तुम। नंबर नीचे दिया गया उन पे मैसेज करो ना, वहीं पे कुछ होगा, नहीं तो कहो मैं यहीं सब कुछ करूँ ना पढ़ाऊँ। संडे को मैं यही करता हूँ ना, संडे को मैं पढ़ाता नहीं हूँ। कमेंट ना पढ़ूँ तब भी मुसीबत है। सारी शिकायत आके यहीं कर दोगे का आप लोग? इसका मान वन आएगा। किसी भी, अभी कल घातांक का नियम में बताया था कि कोई भी वेरिएबल है या कांस्टेंट है जो भी, उनकी अगर पावर वन होती, सॉरी जीरो होती तो उसका मान हमेशा वन होता है। ठीक है, चाहे ये एक्स है या ए है या सी है या मतलब कुछ भी है, ए टू जेड, समझ में आया ना? तो आज का ये क्लास का टाइम यहीं पे खत्म होता है। आप सभी को बहुत बहुत थैंक यू। मिलते हैं फिर अगली क्लास में। आप सभी से निवेदन है कि अगर आप DELED या btc के स्टूडेंट हैं या फिर अगर आपने कोई कोर्स ले रखा है, आपके दिल में कोई शिकायत है, कुछ भी कहना चाहते हैं या बहुत ज़्यादा हैरान है, गरियाना चाहते हैं हमें, तो मैं अपना नंबर दे दे रहा हूँ स्पेशली, आप इस पर व्हाट्सअप मैसेज कर सकते हैं। लेकिन जो छोटे बच्चे हैं या छोटी क्लास के स्टूडेंट हैं उनसे निवेदन है, नीचे नंबर चल रहा है उस पर मैसेज करेंगे, उस पर नहीं करेंगे जो मैं देने वाला हूँ, ठीक है। ये नंबर पे आप व्हाट्सअप मैसेज कर सकते हैं, इस पर रिप्लाई हम ही करते हैं, ठीक है। और जो छोटे बच्चे हैं या फिर और आप छोटी क्लास में हैं तो आप इस पे मैसेज कर सकते हैं व्हाट्सअप पे। ये नाइन्थ से लेकर के ट्वेल्थ तक के बच्चों के लिए है, नाइन से ट्वेल्थ तक। और अगर आप कोई भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, स्पेशली DELED टीचिंग एग्जाम या फिर ssc यूपीएससी, तो आप इस पे मैसेज कर सकते हैं। छोटे बच्चे उस पर मैसेज नहीं करेंगे ऊपर वाले नंबर पे, इस पे करेंगे, ट्वेल्थ तक के जितने भी होंगे, ट्वेल्थ के ऊपर जो होंगे उस पर कर सकते हैं।